नमस्कार बच्चों, आप सभी का स्वागत है कार्यपत्रक 67 में, जो अध्याय बहुपद से लिया गया है और इसमें वर्कशीट नंबर सात, आठ और नौ की पुनरावृत्ति की गई है। तो ये सभी प्रश्न बेहद आसान हैं और ये आपको करने आने चाहिए और यदि आपको ये मुश्किल लग रहे हैं तो इन सब वर्कशीट्स को आप दोबारा रिवाइज़ करो, चैप्टर टू को रिवाइज़ करो, इनसे रिलेटेड वीडियोस भी बने हुए हैं, आप उसको देख सकते हो समझने के लिए। यहाँ पर हम पहला प्रश्न लेते हैं, निम्न में से बहुपद बताइए। अब इसमें से आपको बहुपद बताना है। बहुपद के अंदर बच्चों हमने आपको बताया था बहुपद इस तरह की संख्याएँ होती हैं, जैसे कि हम आपको बोलें A zero X N plus A one X N minus one से लेकर ऐसे करके आप बोलते हो ए एन तक, ठीक है। ये तुम्हें बहुत मुश्किल लगेगा। इसमें मैंने सबसे बड़ी बात आपको ये बताई थी कि बहुपद में आप ये देख लेना कि एक्स की घात कैसी है। जो x की पावर्स है, x की घात होनी चाहिए, पॉजिटिव होनी चाहिए, ठीक है। ऐसे बोला जाता है कि वो आपकी प्लस में होनी चाहिए, यानी पॉजिटिव यानी धनात्मक होनी चाहिए आपकी, ठीक है। और वो धनात्मक पूर्णांक होनी चाहिए, ये भी एक खास बात है, पूर्णांक होना चाहिए वो। इन दो बातों पे चलना तो इससे तुम बहुपद बता पाओगे। अब यहाँ पर देखो, अक्सर बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, रूट देखते ही बोलेंगे ये बहुपद नहीं है, रूट सेवन नहीं होता, जबकि ये उसका आगे वाला क्या है, कोफिशिएंट होता है उसका, आगे जो उसके साथ गुना हो रहा है गुणांक, गुणांक को नहीं देखना, एक्स की घात को देखिए। तो आप देख रहे हो एक्स की घात क्या है, एक्स की घात यहाँ पर धनात्मक पूर्णांक है, एक है ना, एक का मतलब धनात्मक पूर्णांक हो गया वो वन, ठीक है। तो इस हिसाब से ये तुम्हारा बहुपद हो गया। आठ को देखेंगे तो आठ को हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, तो ये भी तुम्हारा बहुपद हो गया, ठीक है। ये तुम दे रहे हो धनात्मक पूर्णांक रहा। अगर मैं ये तीसरा वाला देखती हूँ एक बटा दो एक्स, इसका मतलब हुआ एक बटा दो और एक्स का जब ये घात बनाओगे तो इस तरीके से बनेगा एक्स माइनस वन, तो ये तुम देख रहे हो धनात्मक नहीं है, ये ऋणात्मक हो गया, तो ये नहीं बनेगा। इसके अंदर एक्स की पावर पाँच बटा दो और तीन बटा दो, ये पूर्णांक ही नहीं है, पाँच बटा दो और तीन बटा दो तो पूर्णांक नहीं है, तो इस हिसाब से सी और डी दोनों धनात्मक पूर्णांक नहीं है, तो ए और बी दोनों बहुपद है, ठीक है। ऐसे आप बहुपदों को देख सकते हो। एक्सरसाइज 2.1 में इसका आपको अनेक क्वेश्चंस मिल जाएंगे प्रैक्टिस के लिए। सेकंड क्वेश्चन देखिए, बहुपद में पद है। अब आप ये सारा देखो, ये बहुपद है, आगे जो लिखे गए हैं ये गुणांक है इनके, इसके साथ गुना हो रहा है एक, इसके साथ गुना हो रहा है माइनस चार एक्स स्क्वायर के साथ, एक्स के साथ माइनस तीन, तो ये सारे गुणांक लिखिए, जबकि यहाँ पे पद पूछे गए। यहाँ पर देखिए ये सारा का सारा बहुपद ऐसे कैसे लिख दिया, इसके पद अलग अलग करके नहीं लिखिए, यहाँ पर पद अलग अलग करके लिखे गए, देखो बीच में कॉमा है, तो ये इसका उत्तर होगा सी पार्ट, ठीक है। तो ये सारा बहुत आसान है, लेकिन यहाँ पे देखने में आप ध्यान ना दो, सिर्फ आप ये देख लो, इनके गुणांक लिख दो, जल्दबाजी में यहाँ करो, चलो इधर भी आपका माइंड सेंटर में रहा, आपने नोटिस कर लिया, ये चीज़ आप सोचोगे अरे हाँ यही तो है, ये इसके पद है, पर बीच में कॉमाज नहीं है, पद अलग अलग लिखे जाने चाहिए, ठीक है। तो सी पार्ट हो गया।
तीसरा प्रश्न देखिए, बहुपद में एक्स स्क्वायर का गुणांक। तो अब एक्स स्क्वायर का गुणांक या तो आप ये देखिए एक्स स्क्वायर एक्स से गुना होगा तो एक्स का क्यूब हो जाएगा, एक्स जब दो से गुना होगा, हम ऐसा करते हैं सारे को गुना करके देख लेते हैं। पहले हम इसे नोट करते हैं और अब हम इस ब्रैकेट को ओपन करेंगे और दूसरे वाली ब्रैकेट से गुना करेंगे। इसी तरह माइनस एक को दूसरी ब्रैकेट से गुना करेंगे। इन दोनों को गुना करने पे x की पावर तीन आ जाएगा। एक्स स्क्वायर को दो से करोगे ये आएगा, इन दोनों को गुना करोगे माइनस एक, इसको इससे करोगे प्लस दो, ठीक है, ये तुम्हारे पास आ गया। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए हमसे पूछा गया है एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स स्क्वायर वाली पद देखिए कौन सी है, ये है। तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हुआ, एक्स स्क्वायर से क्या गुना हो रहा है, माइनस दो, तो ये उत्तर आएगा माइनस दो। माइनस दो कहाँ लिखा है, ए पार्ट में लिखा है, तो ये हमारा answer minus two A part वाला आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है बहुपद की घात बताइए। अब ये जो बहुपद है यहाँ पे कुछ इसके साथ अचर नहीं है, अचर लिखा है इसके साथ में, चर लिखा सॉरी, और उसके ऊपर पावर ज़ीरो। तो अब आप देख रहे हो कि ये इसके बराबर ही हो गया, क्योंकि आप जानते हो कि x की पावर ज़ीरो क्या होती है, एक के बराबर होती है। तो अब यहाँ पर इस तरीके से इसकी घात क्या बनेगी, इसकी घात बनेगी ज़ीरो। इस तरह के सब प्रश्नों के घात जो होती है, जो भी आपकी अचर संख्याएं होती है, रूट पाँच, सौ, एक, दो, उन सब की घात क्या होगी, ज़ीरो होगी। सब अचर बहुपद की घात ज़ीरो होती है। तो बी पार्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट देखिए, इसके शून्यक। अब इसका शून्यक निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसका शून्यक निकालने के लिए हम इसको लिखकर और इसको ज़ीरो के बराबर लिखेंगे। तो हम ज़ीरो लिखते हैं, x को यहाँ पे कॉमन निकाल लो तो अंदर रहेगा x minus two equal to zero. अब इसका मतलब हो गया या x zero है या x minus दो ज़ीरो है, तो x zero आपके पास एक तो ये निकल आया है और एक x equal to दो। ये सरल समीकरण में हमने सीखा है, जब इसको इधर लेके जाते हैं तो उसका निशान बदल जाता है। तो x equal to zero और टू, ये दो इस बहुपद के शून्यक हैं। शून्यकों को इस प्रकार हल किया जाता है। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपको सही गलत बताना है। ये सही गलत में स्टेटमेंट्स को ध्यान से पढ़ना है आपको कि क्या लिखी है और फिर इसका सही गलत आप देखना। पहला है, प्रत्येक बहुपद एक समीकरण भी होता है। नहीं, कोई ज़रूरी नहीं, जब आप उसको समीकरण बनाओगे तो वो समीकरण बनेगा। तो हर एक बहुपद समीकरण बन सकता है अगर आप उसको इक्वल टू ज़ीरो कर दो तो। तो खाली हर एक बहुपद समीकरण है, ज़रूरी नहीं है, हाँ उसको समीकरण बनाया जा सकता है, तो एक समीकरण भी हो सकता है। तो हम इसको क्या लिखेंगे, प्रत्येक बहुपद एक समीकरण भी होता है। इसके अंदर हम इसको डालेंगे, तो इसको हम मान लेते हैं कि हर बहुपद एक समीकरण भी होता है, इसको हम ट्रू मान लेते हैं। ठीक है, क्योंकि वो एक पदी हो द्विपदी हो तो उसको हम बोलेंगे सही, ट्रू। तो पहले वाले को हम लिख लेते हैं सही, ऐसे सही का निशान लगा देती हूँ। ये एक पद होगा, दो पद होगा, तो किसी को भी आप बराबर ज़ीरो करके एक पद वाले को, दो पद वाले को, सबको आप हल कर सकते हो। तो ये सभी एक समीकरण भी होते हैं।
ठीक है, अब हम अगला देखते हैं। अगला हमारे पास में है प्रत्येक बहुपद द्विपदी होता है। अभी ज़रूरी नहीं, अभी मैंने आपको बताया वो एक पदी हो सकता है, द्विपदी हो सकता है, तो इस स्टेटमेंट को हम बोल देंगे कि भाई ये गलत है, ये ज़रूरी नहीं है। ठीक है, अगला देखिए, द्विपदी बहुपद की घात पाँच हो सकती है, पाँच भी हो सकती है, हाँ बिल्कुल हो सकती है। अगर आप ऐसा कोई बहुपद लो, जैसे मैंने ये लिखा टी प्लस पाँच, ये आप देख रहे हो कि ये कैसा है बहुपद, इसमें दो पद है, एक पद दो पद, तो द्विपदी हो गया। अब इसकी घात अगर मुझे पाँच बनानी है तो मैं ऐसे लिख सकती हूँ टी की पावर पाँच, जो टी की पावर होगी, जो इसकी घात होगी वही इस बहुपद की घात मानी जाएगी, तो इसकी घात पाँच भी हो सकती है, जैसे हमने यहाँ दिखाया, हम ऐसे लिख सकते हैं, ये पाँच, पाँच घात हो रही है, तो यहाँ पर हम बोल सकते हैं हाँ सही, करेक्ट। ठीक है, अगला देखिए चौथा, शून्यक बहुपद की घात अपरिभाषित होती है। शून्यक बहुपद की घात अपरिभाषित होती है, ये सही है। जैसे शून्यक बहुपद आपका ये हुआ शून्यक बहुपद। अच्छा, एक बहुपद आपका ऐसा होता है पाँच, जैसे ये रूट पाँच था, ये आपका अचर बहुपद है और इसकी घात होती है ज़ीरो। ठीक है, लेकिन जो ज़ीरो बहुपद है, शून्यक बहुपद है, इसकी घात क्या होगी? इसकी घात कुछ भी हो सकती है। अगर आप ये ऐसे लगाओगे तो दो हो गई, ऐसे करा तो चार हो गई, ऐसे करा तो सौ हो गई, तो कुछ भी आप इसकी बना सकते हैं, क्योंकि ज़ीरो से गुना होकर सब ज़ीरो बन जाता है, तो हम बोल सकते हैं इसकी परिभाषित नहीं की जा सकती। शून्यक बहुपद की घात अपरिभाषित होती है, इसको हम सही कर देते हैं कि अपरिभाषित होती है, हम बोल नहीं सकते कि क्या है। ठीक है, ये मैंने आपको कारण बता दिया, आप ऐसे भी लिख सकते हो, इस तरह भी लिख सकते हो, इसके अकॉर्डिंगली इसकी घात होगी दो, इसके, इसके हिसाब से चार, इसके हिसाब से सौ, तो आप जैसे चाहे बना सकते हैं, इसलिए हम बोलते हैं शून्यक बहुपद की घात अपरिभाषित है। अगला देखिए, एक बहुपद का शून्यक हमेशा ज़ीरो ही होता है, एक बहुपद का शून्यक हमेशा ज़ीरो होता है। अब आप देखिए यहाँ पे हमने बहुपद के शून्यक निकाले थे, क्या निकले थे? दो निकले थे, ज़ीरो और दो, तो दो भी था, ये क्या बोल रहा है हमेशा ज़ीरो होता है, ये गलत है। इसके बहुपद ज़ीरो के बगैर भी हो सकता है। आपने आगे आप देखेंगे आगे आने वाले प्रश्नों में कि हम देखेंगे कि शून्यक ज़ीरो के अलावा वाली भी चीज़ें हैं, तो ये जो पांचवा है ये है एक बहुपद का शून्यक हमेशा ज़ीरो होता है, ये गलत। एक बार हम फिर से देख लें, प्रत्येक बहुपद एक समीकरण होता है, हाँ, सबको इक्वल टू ज़ीरो कर दोगे वो सारे एक समीकरण भी बन जाते हैं। प्रत्येक बहुपद द्विपदी होता है, गलत, एक पद द्विपद भी हो सकता है, ठीक है, त्रिपद हो सकता है। द्विपदी बहुपद की घात पाँच भी हो सकती है, हाँ हो सकती है, लिख के दिखाया गया था। शून्य बहुपद की घात अपरिभाषित होती है, हाँ ये भी मैंने बताया था, अनेक घात हो सकती हैं, तो हम बोलते हैं अपरिभाषित है। एक बहुपद का शून्य हमेशा ज़ीरो होता है, गलत है ये, यहाँ से हम देख ही रहे हैं कि हमने दो निकाले हुए, हमेशा ज़ीरो ही होता है, दो भी है।
ठीक है, अगला देखिए, बहुपद के शून्य निकाले। अब जैसे इसका हम शून्यक निकालेंगे तो शून्यक निकालने के लिए आप इसको क्या करते हैं, जो आपका जो दिया होता है उसको जैसे पी एक्स है इसको ज़ीरो कर देते हो, यानी टू एक्स प्लस पाँच को ज़ीरो करा तो टू एक्स पाँच उधर जाके माइनस पाँच हो जाता है और एक्स की वैल्यू आ गई माइनस पाँच बटा दो। तो अब इसका शून्य क्या आया, माइनस पाँच बटा दो। क्या ये ज़ीरो है? नहीं है, ज़ीरो के अलावा है ना, तो इससे भी आपका साबित होता है। तो इसका शून्य हो गया माइनस पाँच बटा दो। दूसरे का निकालोगे एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो आप आर एक्स को इक्वल टू ज़ीरो कर दोगे, दूसरा कर रहे हैं तो यानी कि x square minus one zero हुआ, और इसको तुम a minus b a plus b के हिसाब से ऐसे लिख सकते हो। तो इसका मतलब हुआ या तो x minus एक तुम्हारा ज़ीरो के बराबर है या x plus एक ज़ीरो के बराबर है। इसके हिसाब से x एक आ गया और इसके हिसाब से x minus एक आ गया। यहाँ पे माइनस एक उधर जाके प्लस एक हो जाएगा, ये माइनस एक, तो यहाँ पे तुम्हारा आंसर आ गया एक और माइनस एक। ठीक है, ये इसके आंसर्स आ गए। अब हम तीसरा देखते हैं, फाइव एक्स माइनस फोर। अगर तुम क्यू एक्स को शून्य निकालना चाहते हो तो इसको इक्वल टू ज़ीरो करोगे। अब इसको हल करो बच्चों, क्या वैल्यू आएगी? मैं आपको टाइम देती हूँ थोड़ा सा। एक्स का मान निकाल लीजिए, निकाल लिया, यस, इसको इधर लेके जाएंगे तो चार हो जाएगा, एक्स इक्वल टू चार बटा पाँच। वेरी गुड। अगला देखिए p x equal to three x, ये भी मैं आपको टाइम देती हूँ, इसको इक्वल टू ज़ीरो निकालो, क्या आंसर आएगा? यहाँ पर बच्चे गड़बड़ कर जाते हैं, बहुत आसान प्रश्न है। Okay, time up. So x is equal to zero. ठीक है, कैसे? एक्स इक्वल टू ज़ीरो बटा तीन होता है and that is equal to zero. So ये आपका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित पर बहुपद के मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, ये मान ज्ञात करने वाला प्रश्न भी तुम कक्षा सातवीं से करते आ रहे हो और बहुत आसान है। पहले हम क्या कर लेते हैं, बहुपद को कुछ ऐसे नाम दे देते हैं, जैसे पी एक्स दिया और सारे उसके पद लिख देते हैं। हम पूरे बहुपद को हमने लिख दिया, ये लिखा। अब हमें निकालना है x equal to zero, तो x की जगह ज़ीरो डाल दीजिए। तो जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ आपको ज़ीरो लिखना है। ठीक है, अब आप जानते हो ज़ीरो से ये गुना होके ये ज़ीरो बन जाएगा, ये भी ज़ीरो से गुना होके ज़ीरो, आपके पास सिर्फ तीन बचेगा, तो उत्तर आया तीन, तीन is your answer. ठीक है, अगली बार आप क्या करेंगे, x की जगह आपने क्या करना है, x की जगह एक डालना है। जब आप दूसरा क्वेश्चन कर रहे हो सेकेंड पार्ट, इसको करोगे तो x की जगह वन डालो। सो फाइव, जहाँ x है वहाँ वन लिख दीजिए। ओके, अब पाँच को एक से गुना करेंगे पाँच, चार को एक से, पहले आप इसका एक गुना एक का वर्ग हल कीजिए। एक का वर्ग क्या होता है, एक गुना एक यानी एक। ठीक है, यहाँ माइनस के साइन का ध्यान रखिए, पाँच माइनस चार जमा तीन, तो ये तुम्हारे पास क्या हो जाएगा, आठ माइनस चार, ये हो जाएगा आठ माइनस चार इक्वल टू चार आंसर।
ठीक है, ये तुम्हें क्या करना है, ये प्लस प्लस वाले दोनों नंबर्स को इकट्ठे जोड़ देना, फिर एक प्लस एक माइनस संख्या इनको घटाओगे तो चार उत्तर आ जाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न लेते हैं माइनस एक का। माइनस एक के प्रश्न में पूर्णांक को किस प्रकार से हल करना होता है उसके रूल्स का आपको ध्यान रखना है। तो जब हम ये माइनस एक वाला क्वेश्चन करेंगे तो जहाँ एक्स है वहाँ माइनस एक डाला, जैसे दूसरे क्वेश्चंस में हमने अभी तक करा है। अब क्या करना है बच्चों, ये तुम्हारा हो जाएगा माइनस पाँच और ये तुम्हारा होगा माइनस चार एक जमा तीन, फिर तुम्हारे पास आएगा माइनस चार माइनस पाँच माइनस चार प्लस तीन, ये तुम जोड़ोगे दोनों को माइनस नौ प्लस थ्री और ये आया माइनस छः। देखो मैं समझाती हूँ, माइनस एक का वर्ग माइनस एक गुना माइनस एक प्लस एक होता है। ठीक है, जब भी सम संख्या होती है तो प्लस एक आता है। अब इसको इससे गुना करोगे तो माइनस चार ही रहेगा। दोनों माइनस की संख्या आपस में जुड़ती हैं। कैसे जुड़ती हैं? पाँच सीढ़ी नीचे उतरे और चार सीढ़ी और नीचे उतरे, रहो कहाँ पर हो तुम, नीचे की तरफ ही हो, है ना। तो हम ये बोलते हैं माइनस माइनस आपस में जुड़ता है। अब एक संख्या माइनस की एक संख्या प्लस की है तो घटाते हो और निशान उसका आता है जो बड़ा नंबर हो। बड़ा नंबर क्या है? नौ। नौ पे कैसा निशान? माइनस, तो माइनस छः उत्तर आया। ठीक है, ये क्लास नाइन्थ के लिए बहुत आसान क्वेश्चन है बच्चों। ये क्लास सिक्स के बच्चों को भी हम ये सिखा देते हैं कि किस तरीके से नंबर्स को जोड़ना है और सेवन तक बच्चे इसमें परफेक्ट हो जाते हैं। अगर आपको किसी को इसमें मुश्किल आ रही है तो आप छोटी क्लासेस की वीडियो ज़रूर देख लीजिए ताकि ये मिस्टेक्स आप ना करें नाइन्थ क्लास के लेवल पे। अब ये हमने वैल्यूज़ पुट करी, ठीक है, कुछ मुश्किल काम था, जहाँ एक्स है वहाँ दो लिखना है बस, ठीक है, कुछ भी नहीं करा। अब इसको सिर्फ हल करना है। हल करने में पहले हम पाँच को दो से यहाँ गुना करेंगे, दस आ जाएगा। यहाँ पे दो का वर्ग यानी दो गुना दो चार, फिर चार को चार से गुना करोगे फिर माइनस सोलह लिखना है और जमा तीन, तो ये तुम्हारा हुआ दस माइनस चार गुना चार प्लस तीन, ये तुम्हारा हुआ दस माइनस सोलह प्लस तीन, दस और तीन जोड़ लो माइन तेरह माइनस सोलह और ये तुम्हारे पास आ जाएगा माइनस तीन आंसर। ठीक है, तो ये सब समझ आया हमने क्या करा। हर जगह आप देखो मैं पहले प्लस वाले नंबर्स को जोड़ती हूँ फिर माइनस वाला नंबर उसमें से निकालती हूँ ताकि गड़बड़ ना हो। हर स्टेप पे जब आप माइनस नंबर लेके चलते हो तो बच्चे अक्सर गड़बड़ कर देते हैं। तो बेस्ट है सब प्लस वाले नंबर आपस में ऐड कर लो, सब माइनस वाले नंबर आपस में ऐड कर लो और फिर लास्ट में एक स्टेप पे माइनस करो और बिगर नंबर का जो साइन है जैसे सोलह पे माइनस का निशान है वो आप इसको दीजिए, वो लास्ट फाइनल आंसर में होगा। ठीक है, कोविड के कुछ नियमों का ध्यान रखना है आप लोगों को। आप नियमित रूप से अपने हाथों को साबुन और पानी से धोना है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है आप सभी बच्चों को। ठीक है बच्चों, इस वीडियो को हम ओवर करते हैं। एक मेरी तरफ से इनपुट है कि अगर कुछ करने में दिक्कत आ रही है तो पूर्णांक चैप्टर से रिवाइज़ कीजिए, सरल समीकरण को रिवाइज़ कीजिए, ठीक है। और ये जो वर्कशीट्स बताए गए हैं सात आठ नौ के, उनको देखिए, ठीक है। ओके बच्चों, अब हम अपना क्लास ओवर करते हैं। आप सभी अपना ध्यान रखें। बाय बाय, नमस्कार।